हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel study circle 24 में। तो स्टूडेंट्स, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं आपके एडमिट कार्ड से रिलेटेड, और साथ ही हम ये भी जानेंगे जो आप लोगों के जो कमेंट आए हुए थे कि क्या आप लोगों के स्टडी सेंटर के द्वारा जो डेट दिया गया है क्या आप दूसरे दिन जा सकते हैं या नहीं, ठीक है। और जिनका अभी तक कोई मैसेज या इन्फॉर्मेशन उनके स्कूल से नहीं आया है परीक्षा को लेकर, तो वो क्या करें, ठीक। देखिए, सबसे पहले बात करेंगे वो स्टूडेंट जिनका अभी तक कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं आए, तो वो आप अपने स्टडी सेंटर यानी स्कूल पर आप कांटेक्ट कीजिए, ठीक है। आपको एक से दो दिन में, मतलब अभी 20 तारीख से पहले आपके पास कोई ना कोई इन्फॉर्मेशन आ ही जाएगा, ठीक है। अगर बाय the way किसी स्टूडेंट के पास कोई इन्फॉर्मेशन नहीं आता है, ठीक है, तो वो जाकर अपना जल्द से जल्द क्लियर कर लें, कांटेक्ट कर लें वहाँ पर। और कुछ स्टूडेंट्स के ये भी कमेंट थे कि उन्होंने जो दो असाइनमेंट के बाद तीसरा असाइनमेंट जमा कर रहे हैं तो वो उनके स्कूल में नहीं लिया जा रहा है, ठीक है। उन्हें बोला गया है कि नोटिस आएगा तब सबमिट किया जाएगा। देखिए डियर स्टूडेंट्स, मैं आपको बता दूं, काफ़ी स्कूलों में तीनों असाइनमेंट सबमिट कर लिया गया है, ठीक है। तो हो सकता है वो एक दो दिन बाद फिर आपसे वो जमा कर लें, ठीक है। तो आप वेट कर लीजिएगा अगर ऐसा आप में से किसी स्टूडेंट के साथ हुआ होगा तो, ठीक है। तो ये चीज़ें आपके क्लियर हो गया। और फिर बात करते हैं कि अभी तक जिन्होंने एडमिट कार्ड नहीं लिया है वो अपना एडमिट कार्ड गूगल से डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो कैसे आपको निकालना है, चलिए देखते हैं। आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, आपको गूगल क्रोम पर आपको सबसे पहले CG open school यानी छत्तीसगढ़ राज्य ओपन स्कूल आपको ओपन करना है। यहाँ पास लिखेंगे और उसके बाद यहाँ पास ओपन करेंगे, ठीक है। तो देखिए हमने यहाँ पास डाल दिया और ये यहाँ सामने आपके पास पेज ओपन हो गया, ठीक है। देखिए अब यहाँ पास लिखा गया है महत्वपूर्ण लिंक्स, ठीक। तो इसको आप क्या करेंगे, इसको क्लिक करेंगे, ये क्लिक कर दिए। अब देखिए अगर आपको 12th का एडमिट कार्ड लेना है, निकालना है, तो आपको 12th admit card में वहाँ पर क्लिक करना होगा, या फिर 10th के लिए तो 10th में एडमिट कार्ड के लिए क्लिक करना है यहाँ पर। तो देखिए सबसे पहले हम 12th का यहाँ पर निकालेंगे, तो यहाँ पर रोल नंबर फिल कर लीजिए। अगर आपको रोल नंबर नहीं पता है तो आप अपना नाम और अपने फादर का नाम लिखकर आप प्रिंट आउट कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए हम रोल नंबर लिखते हैं यहाँ से, ठीक है। तो देख सकते हैं यहाँ हमने रोल नंबर लिख दिया। अब गेट डिटेल पर हम क्लिक करेंगे तो इस प्रकार से आप देख सकते हैं ये नेम आपके पास आ गया। अब यहाँ से प्रिंट का ऑप्शन मिल रहा है आपको, तो यहाँ से आपको प्रिंट कर लेना है। तो इस प्रकार से ये देखिए आपके पास ये प्रिंट निकल गया। यहाँ पास आप देख सकते हैं ये रोल नंबर लिखा हुआ है, ठीक है, माध्यम दिया हुआ है, यहाँ स्टडी सेंटर, नाम वगैरह पूरा सब कुछ आप एक बार चेक कर लें। और साथ में यहाँ पास आप सब्जेक्ट और सब्जेक्ट कोड आप बिल्कुल चेक कर लें एक बार, ठीक है। अगर आपके इस एडमिट कार्ड में कोई मिस्टेक है तो आप अपनी स्टडी सेंटर से कांटेक्ट कर लीजिए, ठीक है, वहाँ बिल्कुल क्लियर हो जाएगा, राइट, ओके। तो और भी आपको इन्फॉर्मेशन के लिए अपने एग्ज़ाम से रिलेटेड लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए आप हमारे telegram channel या फिर WhatsApp group को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, ठीक है। और आप हमसे लाइव भी जुड़ सकते हैं गूगल मीट के थ्रू, राइट। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिएगा, ओके, बेस्ट ऑफ लक।